हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। बच्चों सबसे पहले तो आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज ही के दिन यानी 15 अगस्त 1947 को हमारा प्यारा देश भारत आजाद हुआ था। छिहत्तर वर्ष कंप्लीट हो चुके हैं हमारे देश को आजाद हुए और आज हम सतहत्तरवां आज़ादी का जश्न मना रहे हैं। हमारे देश को आज़ाद कराने में, स्वतंत्र कराने में अनेक क्रांतिकारी महापुरुषों और देश के वीर जवानों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। उन्होंने अपने प्राण न्यौछावर किए, तब जाकर हमारे देश को स्वतंत्रता प्राप्त हुई है। ये बात हवाओं को बताए रखना, रोशनी होगी चिरागों को जलाए रखना, लहू देकर जिसकी हिफाजत हमने की, ऐसे तिरंगे को सदा दिल में बसाए रखना। आप सभी स्वतंत्रता संग्राम में शामिल नहीं हो पाए तो आप सभी अच्छे से पढ़ लिखकर अच्छे पदों पर पहुंचकर देश के विकास में अपना योगदान दे सकते हैं। तो आप सभी को अच्छे से पढ़ना है, जो भी आपके लक्ष्य हैं उनको प्राप्त करना है, अच्छे से पढ़ते हुए सफलता हासिल करना है, जहां जाना अच्छे पदों पर पहुंचकर आप सभी को देश के विकास में महत्वपूर्ण योगदान देना। आज आप हमको देख रहे हैं, मोबाइल चला रहे हैं, चैन की नींद सो पा रहे हैं, इसका कारण है देश के वीर जवान सीमाओं पर जो बॉर्डर है वहां पे तैनात हैं, देश की रक्षा के लिए सदा वहां तैनात हैं। ठीक है, यह जो तिरंगा लहरा रहा है हवाओं से नहीं, हमारे देश के वीर जवानों की सांसों से तिरंगा लहरा रहा है। ठीक है, उनको हम सत सत नमन करते हैं, जितने भी क्रांतिकारी महापुरुष हुए और साथ में देश के वीर जवान, सभी को हम सत सत नमन करते हैं। और हम सब भी प्रण लेते हैं कि हम अपने लक्ष्य को प्राप्त करेंगे और देश के विकास में महत्वपूर्ण योगदान देंगे। ठीक है, तो आज के वीडियो में मैं आप सभी को Mental Ability and General Intelligence यानी जो sainik school की तैयारी कर रहे हैं और जो नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं, दोनों बच्चों के लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है उसी प्रकार के मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूं उसी सीक्वेंस में, तो दोनों बच्चों को देखना है। इसमें वर्बल रीजनिंग और नॉन वर्बल सब कुछ होगा। ठीक है, Mental Ability नवोदय विद्यालय में जिस सीक्वेंस में आता है वैसा भी है और sainik school में जैसा पूछा जाता है वैसा। तो स्टार्टिंग से आपको लास्ट तक पूरा वीडियो देखना है। ठीक है, आज के भी दिन थोड़ी पढ़ाई कर लीजिए, थोड़े नॉलेज मिल जाएगा आप सभी को। ठीक है, आप सभी को कमेंट बॉक्स में जितने भी क्वेश्चंस मैं पूछूं सबके आंसर आप सभी को लिखकर बताने हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है ऑड मैन आउट यानी भिन्न आकृति का। भिन्न आकृति का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा। चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। सबसे अलग बताना है आप सभी को, सबसे अलग कौन सा है? असंगत। क्या असंगत आपको बताना है। ठीक है, असंगत। चलिए असंगत बताइए। असंगत यानी कि चारों में से कोई एक होगा जो किसी न किसी लॉजिक से या फिर फिगर के हिसाब से किसी न किसी प्रकार से रोटेशन के हिसाब से अलग होगा, उसको आपको बताना है। देखिए यहाँ पे कितने कॉर्नर है, एक कॉर्नर, दो, तीन, चार, पांच। ठीक है, तो यहाँ पे पांच अपने पास क्या है, सर्कल है।
पांच सर्कल हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पांच छह कॉर्नर है, तो यहाँ पे कितने सर्कल होने चाहिए? देखते हैं एक दो तीन चार, यहाँ सात है, यहाँ पांच पे पांच है, यहाँ पे चार कॉर्नर है तो चार अपने पास सर्कल है, ठीक है। यहाँ पे तीन कॉर्नर है तो तीन सर्कल है। यहाँ देखिए यहाँ पे छह जब कॉर्नर है सात है तो सबसे अलग हुआ ना ये, तो जो सबसे अलग है वही अपना आंसर है, ऑप्शन नंबर बी अपना आंसर है, ठीक है। अब इसमें भी आपको बताना है, यहाँ क्या है, तो सिंपल सा क्वेश्चन है, मार्च मई संडे और जुलाई, तो इसमें क्या अलग लग रहा है? देखिए मंथ का नाम है मार्च, मई भी क्या है मंथ का नाम है, जुलाई भी मंथ का नाम है, संडे ये क्या, तो ये तो दिन है ना, संडे आपका फेवरेट दिन, जिस दिन छुट्टी होती है ना, तो क्या हो गया संडे सबसे अलग है, बाकी सब क्या है मंथ के नाम है, ये क्या है डे है, दिन का नाम है, इसलिए अपना आंसर क्या हो गया ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला देखते हैं। ये तो सिंपल सा है, फिगर मैचिंग, आपको सब जो सिमिलर फिगर दिख रहा है, जो यहां दिख रहा है उसी को देख के बता दीजिए कि कौन सा इसके समान होगा, कुछ भी इसमें लॉजिक अलग से आप सभी को नहीं लगाना है। चलिए बताइए, देखिए यहां जो दिख रहा है, यहां देखिए आराम से कौन सा दिख रहा है, ए बी सी डी, कौन सा, सिंपल सा ऑप्शन नंबर सी आपका सही है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी सॉल्व करते चलेंगे। जहां पे ज्यादा समझाने की जरूरत पड़ेगी मैं बिल्कुल आपको समझाऊंगा, जहां पे आपको मैं बताऊं कि ज्यादा जरूरत नहीं है, नॉर्मल देखना है, आंसर बताना, उसी उसी अप्रोच को फॉलो कीजिए, आप सभी जितने भी क्वेश्चन है, जितने नहीं आते सब कुछ आपसे बनने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए यहाँ देखना है, सिंपल देखिए तीन नीचे तीन ऊपर, तीन ऊपर तीन नीचे, देखिए इसमें नहीं है, इसको काटिए, इसमें देखिए रुकिए, यहाँ पे तीन ऊपर तीन नीचे नहीं है, यहाँ है, ठीक है। अब यहाँ एक इधर उधर, ठीक है, एक यहाँ है, यहाँ देखिए कितने हैं, ये भी देखिए तीन ऊपर तीन नीचे, यहाँ भी है, यहाँ भी। अब देखिए यहाँ पे क्या बना हुआ है, हेक्सागोन बना हुआ है, यहाँ पे क्या बना हुआ है, स्क्वायर, इसको काट दीजिए, ऑप्शन नंबर डी अपना आंसर है, ठीक है। इस तरीके से आप देख सकते हैं। अब देखिए इसको पैटर्न को कंप्लीट करना है, जैसे एक फिगर को कंप्लीट करने पूरे पैटर्न से कंप्लीट हुआ है परफेक्ट फिगर, उसमें से एक भाग को निकाल दिया गया है, उसी भाग को हमको जोड़ना है, ठीक है, जोड़ना है, कहीं घुमाना नहीं है, कोई रोटेशन नहीं करना है, सिंपल सा उठा के यहां रख देना है। तो सिंपल सा यहाँ पे क्या होगा, पहले अपना ऐसा कंप्लीट होगा, तो ऊपर के साइड यहाँ पे ऐसा होना चाहिए, इसके बाद फिर यहाँ से ऐसा हो जाएगा, ठीक है, इसके बाद फिर यहाँ पे ऐसा हो जाएगा, सिंपल सा ऑप्शन नंबर कौन सा, बी है ना। देखिए इसको अब ऐसा कीजिए तो आपको दिख जाएगा कि ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर है, ठीक है, क्लियर है, ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर है। अगला देखिए फिर से पैटर्न को कंप्लीट करना है, तो जैसा ये बना हुआ उसी अप्रोच को फॉलो कीजिए, ठीक है, वही अप्रोच लगाइए ऐसा, ठीक है, कुछ नहीं है, सब आंसर हमको प्रश्न में ही मिल जाते हैं, जितने भी आंसर हैं सब आपको क्वेश्चन में मिल जाएंगे। बस ये देखिए अब इसको ऐसा बंद कर दीजिए, आपको आंसर मिल गया। कौन सा आंसर है बताइए, ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर डी। इसमें क्या किया है, बाहर वाले बॉक्स को नहीं लिखा है, केवल इतना बॉक्स लिखा है, तो आप समझ तो आ जा रहा होगा आपको, तो ऑप्शन नंबर क्या हो गया, डी।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब करना है फिगर सीरीज को कंप्लीट करना है। सीरीज श्रृंखला में एक चीजें आगे बढ़ती जा रही है, एक दो तीन चार ए बी सी डी, ठीक है। हो सकता है जरूरी नहीं एक एक का ही गैप हो, दो दो तीन तीन चार चार पांच पांच, या कितने का भी गैप हो, गैप हो, स्क्वायर के हिसाब से चल रही चीजें, बस आपको समझना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, फिगर सीरीज को कंप्लीट करना है। यहाँ पे देखिए एक एरो है, एक एरो है इस डायरेक्शन में, ठीक है, इस डायरेक्शन में, फिर ऊपर गया, यहां से ऊपर हो गया, चलिए ऊपर गए तो दो हो गए, ठीक है। अब यहां से इस साइड हो गया तो तीन हो गए। अब कौन से डायरेक्शन में नहीं हुआ, देखिए इधर हो गया, इधर हो गया, इधर हो, अब नीचे की तरफ हो जाएगा तो क्या हो जाएगा चार, एक एक बढ़ता भी तो जा रहा है ना, चार, तो कहां पे है ऑप्शन नीचे चार, ठीक है, यहाँ तीन है, हमको तो एक एक बढ़ता जा रहा है, एक दो तीन चार, ठीक है। तो कौन सा होगा ऑप्शन अपना सही, ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, इसमें भी सीरीज में चीजें आगे बढ़ रही हैं, इसमें भी डायरेक्शन वाला है, देखिए यहाँ है, इसके बाद फिर ये यहाँ से यहाँ पहुंच गया, यहाँ से यहाँ पहुंच गया, यहाँ से क्या पहुंच जाएगा यहाँ, तो अपना आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन की आप सभी प्रैक्टिस कीजिए। क्या जितने क्वेश्चन मिल रहे हैं उसको प्रैक्टिस कीजिए, खुद से सॉल्व करने का प्रयास करना है, और कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं आप सभी को बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और किसी भी टॉपिक में दिक्कत हो तो उसको भी आप सही बताइए। एनालॉजी यानी कि देखिए जहां तक ये देखिए डबल आपको दिख रहा है रेशियो का साइन यहाँ पे, तो इन दोनों में जो भी रिलेशन है वही रिलेशन इन दोनों में भी होगा। तो पहले इनके रिलेशन को समझते हैं कि इन दोनों में क्या संबंध है, वही संबंध हम उससे रिलेट करेंगे और आंसर अपना ले आएंगे। देखिए ई है, ई के सामने हमने क्या रख दिया, मिरर रख दिया, मिरर रखा तो जस्ट पास में तो ऐसा घूम गया, वो ऐसा था ऐसा घूम गया, ठीक है, ऐसा घूम गया, रोटेट हो गया। अब तो डी के सामने भी मिरर रख देते हैं ना, डी के सामने मिरर रखेंगे तो ऐसा हो जाएगा ये, तो कौन सा ऑप्शन नंबर सी अपना आंसर है। जो चीज यहां हो रहा है वही चीज वहां भी होगा, कोई भी अलग चीजें यहां पे नहीं होने वाली, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला देखें। अब यहां देखिए क्या हो रहा है एनालॉजी कि जो अपना बीच का जो बॉक्स है स्क्वायर है वो ऐसा ही रहेगा, बाकी जो दो है, ठीक है, ये है एक और ये है, दोनों को ऐसा है उसको खोल दिया गया ऐसा और जोड़ दिया गया, तो ये बन गया ऐसा। देखिए इतना पार्ट ये है, मान के चलिए इतना, ठीक है, इसको अलग पार्ट कलर से समझा दूं मैं, ठीक है, आधा ये है, आधा ये है और आधा ये है, ठीक है। दोनों को क्या किया, ऐसा था ऐसा खुला हुआ उसको ऐसा जोड़ दिया गया, इसका बीच में जो है वो ऐसे ही रहेगा, तो इसको भी ऐसा जोड़ेंगे तो ट्रायंगल बन जाएगा और बीच में ट्रायंगल रहेगा ही, तो ऑप्शन नंबर बी अपना सही है, ठीक है ना, समझ आ रहा है क्लियर, ठीक है, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए जियोमेट्रिकल फिगर कंप्लीशन, यानी ज्यामितीय आकृति को पूरा करना है आपको। ज्यामितीय आकृति आप कैसा पूरा करेंगे आप सभी, देखिए तो कुछ नहीं करना, इसमें ज्यादातर क्वेश्चन स्क्वायर से यानी वर्ग से रिलेटेड आते हैं, ठीक है। ऐसा हो गया तो ऐसा ले जाइए आप सभी, ऐसा ले जाइए, ऐसा ले जाइए, ऐसा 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 ऐसा, ठीक है। देखिए ये हो गया। अब ये हमको ढूंढना, इसमें देखिए रोटेशन अगर अलाउड हो, अगर कुछ नहीं लिखा है तो अगर आंसर नहीं आ रहा हो चार ऑप्शन में तो रोटेशन करके देख सकते हैं कोई चीजें यहाँ पे परफेक्ट फिट हो रही है या नहीं, ठीक है। अगर नहीं लिखा है कि रोटेशन अलाउड नहीं है, अगर लिख दिया है वहां पे कि रोटेशन अलाउड नहीं है, आप घुमा फिरा नहीं सकते, तो आपको जहां है उस ऑप्शन में से एक चुनना होगा। देखिए अब ऐसा है तो इस तरीके से कौन सा दिख रहा है आप सभी को, ये तो दिख ही नहीं रहा है हमको, ये भी नहीं दिख रहा है, ये तो हो ही नहीं सकता। कौन सा आंसर सही है अपना? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए अब इसमें भी देखिए उसी तरीके से कंप्लीट कीजिए। ज्यादातर क्वेश्चन मैंने बताया ना आपको स्क्वायर से रिलेटेड आएंगे। आप सभी को स्वतंत्रता दिवस के बारे में जो जो पता है, ठीक है, आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखना है कि आप सभी क्या क्या जानते हैं स्वतंत्रता दिवस के बारे में। आप सभी को जानना चाहिए हमारा देश आज़ाद कब हुआ था, जो जो चीज़ें आप जानते हैं खुद से, ठीक है, उस चीज़ को आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखना है। मैं सभी को देखूंगा किसने बहुत अच्छे से लिखा, मैं उसका नाम लूंगा नेक्स्ट वीडियो में कि किसने बहुत अच्छे से बताया स्वतंत्रता दिवस के बारे में। जितना जानते हैं आप सभी अपने मन से उसको, ठीक है, वो सबको आपको लिखना है, आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखना है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। ये तो सिंपल सा दिख रहा है, ऑप्शन नंबर कौन सा, डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी अपना आंसर है। क्यों? ये तो हो नहीं सकता, देखिए ये और ये इन दोनों के बीच का गैप ज़्यादा है तो ये भी नहीं हो सकता। और अब देखें सी क्यों नहीं हो सकता, सी इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि देखिए यहाँ पे ऐसा है और यहाँ पे देखिए ऐसा कर दिया गया इसलिए, बाकी वो तो डी तो परफेक्ट है। अगला देखिए मिरर इमेज यानी दर्पण आकृति। देखिए मिरर मतलब देखिए ऐसा आपको दिखे, समझिए मिरर रखा हुआ है, अब यहाँ वी है, वी है, ठीक है, उसके सामने मिरर, इसको ऐसा घुमाया जाए तो वी तो वी ही बन जाएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा, बी। अगला देखिए फिर मिरर यहाँ पे रखा हुआ है, कभी कभी मिरर आपको नीचे देखना है, मिरर कहाँ पे रखा हुआ है, ऐसा नहीं कि सबको सामने मान के ही आपको क्वेश्चन सॉल्व करने, देखना है कि मिरर कहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है। चलिए इसको देखें, यहाँ ये है, मतलब देखिए मिरर के पास नीचे साइड में कलर है, तो मतलब ऐसा जब घूमेगा तो सामने साइड में नीचे की तरफ कलर आ जाएगा, सामने साइड में नीचे की तरफ कलर कहाँ है, यहाँ है, लेकिन इससे कनेक्ट होके एक और कलर है, तो ये ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। सामने की तरफ नीचे कलर आ गया, उससे कनेक्ट है दूसरा कलर, उससे ऐसा है तो ये पीछे की ओर जाएगा तो ये सामने आ जाएगा और ये उसके पीछे है, तो ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट है। अब देखिए पेपर फोल्डिंग कटिंग, सबसे ज्यादा दिक्कत किसमें आती है बच्चों को, इसी में, क्योंकि कमेंट बॉक्स में आप सभी बताइए कि आप सभी को अगर किसी टॉपिक में दिक्कत आ रही हो तो उनको समझाया जाएगा, उस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो आएंगे, आप सभी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है, स्क्वायर शेप में पेपर है, कॉर्नर को पकड़ के मोड़ दिया गया, ठीक है। देखिए ऐसा पेपर था अपने पास, ठीक है, उसके कॉर्नर को भी से पकड़ के ऐसा मोड़ दिया गया। आप सभी बनाते होंगे ना, नाव बनाते होंगे, अभी तो बरसात का मौसम, नाव बनाते हैं, एरोप्लेन बना के उड़ाते होंगे, ठीक है। तो अलग अलग प्रकार से आप पेपर को शेप देते हैं ना, उसी प्रकार देखिए इसमें कॉर्नर से मोड़ दिया गया, इसके बाद फिर उसको क्या किया, इधर से ऐसा मोड़ दिया गया, मतलब चार बराबर भागों में ये बढ़ चुका है, देखिए, ठीक है, चार बराबर भागों में बढ़ गया। अब इसके बाद इसको पेपर से हमने क्या किया, ऐसा देखिए कर दिया ऐसा, जब चार बराबर भागों में बटा तो जो चीज यहां हुई है देखिए वो ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, ऐसा ऐसा पूरा बन जाएगा चारों तरफ। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर डी आपका सही है।
ठीक है, क्योंकि देखिए ये ऐसा है तो ये ऐसा हो जाएगा और ये पूरा ऐसा चारों तरफ, ठीक है। और बाकी जो इसको स्क्वायर शेप पेपर था तो, तो रहेगा ही। ऑप्शन नंबर कौन सा, डी बिल्कुल सही है। अब इसमें देखिए इसमें क्या हुआ है, अपने पास कैसा है, स्क्वायर शेप में पेपर है, उसको बीच से मोड़ दिया गया, बीच से मोड़ दिया गया, फिर एक बार मतलब चार बराबर भागों में बांट दिया गया है पेपर को। अब पेपर को चार बराबर भागों में बांटा गया। अब इसमें देखिए ऐसा कर दिया गया, यहाँ पे ऐसा, यहाँ पे ऐसा, ठीक है। अब इसको वापस खोला जाएगा, जिस सीक्वेंस में इसको मोड़ा गया था उसी में वापस चलिए इसको ओपन करते हैं, ऐसा किया जाएगा तो ये पूरा कंप्लीट गोल बन जाएगा, ये आपका क्या बन जाएगा, स्क्वायर बन जाएगा, ये आपका वृत्त बन जाएगा, यानी सर्कल बन जाएगा। अब ये हो गया हाफ कंप्लीट होने पे ऐसा आ रहा है, ठीक है। अब हाफ कंप्लीट होने पे ऐसा आ रहा है, इसके बाद फिर इसको खोला जाएगा तो ये यहाँ पे ऐसा आ जाएगा, यहाँ पे ऐसा आ जाएगा और यहाँ पे ऐसा आ जाएगा। ये समझ आ गया। अब ऐसा आ गया तो अब कौन सा आंसर आ रहा है आप सभी का बताइए। ये तो आ नहीं सकता, ठीक है, ये आ नहीं सकता, ये ये देखिए ये स्क्वायर है ना, ठीक है, ये भी नहीं आ सकता, ये भी नहीं आ सकता। कौन सा ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। अब देखिए स्पेस विजुअलाइजेशन यानी आकृति का निर्माण करना, देखिए आकृति को जोड़ना है, यहाँ पे चीजें हवाओं में है, स्पेस में है, ठीक है, सब कुछ बिखरी हुई है, उसको जोड़ के एक परफेक्ट आकृति बनानी है। एक दो तीन चार है, ठीक है, यहाँ देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, तो बहुत ज़्यादा ये हो नहीं सकता, ठीक है। इसको नंबर दे दीजिए एक, इसको दो, इसको तीन, इसको चार, ठीक है। तो हमको देखते हैं हम सभी, ये देखिए दो नंबर, ये हो गया दो नंबर, ये हो गया चार नंबर, ठीक है, ये हो गया आपका एक नंबर और ये हो गया आपका तीन नंबर। ये तो मिल गया हमको। और इसमें हो सकता है कि इसमें तो हो ही नहीं सकता, ज़्यादा है, ठीक है, इसमें भी नहीं हो सकता, ये भी ज़्यादा है। तो सिंपल से देखिए जो नंबर मैंने दिया वहाँ मिल गया आपको, तो ये जुड़ के एक ऐसा आकृति, ऐसी फिगर बन जाएगा, ठीक है। अब इसमें देखिए इसको जोड़ना है सिंपल सा, इसको एक नंबर दीजिए, इसको दो, इसको तीन, ठीक है, ये हो नहीं सकता, देखिए यहाँ पे ऐसा तो कुछ है ही नहीं अपने पास, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये देखिए, हाँ ये हो जाएगा, देखिए ये जो है दो नंबर हो जाएगा आपका, ये एक नंबर हो जाएगा, और ये देखिए इसको बस रोटेशन भी कर सकते हैं ना इसमें, ठीक है, ये हो जाएगा आपका तीन नंबर, ये जो है तीन नंबर यही है ना, ठीक है। तो इसको क्या किया गया, इसको ऐसा घुमा दिया गया है, ऐसा पहले ऐसा घुमाया गया, फिर उसके बाद उल्टा करके रखा गया, इसको भी उल्टा करके रख दिया गया है, दो नंबर को एक नंबर को भी। तो अपना आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी। अब है एम्बेडेड फिगर, यानी जो चार आपके पास जो ऑप्शंस हैं उसमें ऐसा जो है ऐसी आकृति छुपी हुई है, कहां पे बीच में छुपी हुई उसको खोज के निकालना, ठीक है। तो ये सबसे सिंपल और मस्त दिमाग लगाने वाला होता है, क्योंकि इसमें आपको खोजना है, ठीक है। चलिए खोजते हैं कहाँ मिलेगा। मिल गया, देखिए मिल गया ना, तो ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर है। इस तरीके से क्लियर समझ आ गया ना, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अब ये ढूंढ के बताइए मुझे ये कहाँ मिलेगा। तो इसमें देखें हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ऐसा, अच्छा ऐसा भी नहीं मिल रहा है, तो यहाँ देखें ऐसा, ऐसा।
ऐसा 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 तो नहीं है, ये ऊपर की तरफ गया ना, ठीक है। तो ये देखिए हम ऐसा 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 और ऐसा, हाँ ये ये परफेक्ट लग रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, बी अपना आंसर है, ठीक है। देखिए हमने कंप्लीट क्या कर लिया मेंटल एबिलिटी से, अब हम इसमें इसके आगे non verbal reasoning, non verbal, non verbal यही है, मतलब sainik school में आप नॉन वर्बल इंटेलिजेंस रीजनिंग कह लीजिए या फिर आप मेंटल एबिलिटी इसमें कह लीजिए, ये आ जाएगा, ठीक है। इसमें आप वर्बल रीजनिंग स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या था, यदि कल से पहले वाला दिन सोमवार था तो कल के बाद वाला दिन कौन सा होगा। क्या क्वेश्चन है, कल के पहले वाला दिन, मतलब था की बात हो रही ना, तो कल से पहले वाला दिन क्या था, सोमवार था, तो आज कौन सा दिन होगा बताइए। देखिए यहां क्या था, जैसे आज कुछ भी एक मानिए आज, ठीक है, टुडे की बात हो रही है, कल से मतलब पुराना दिन से पहले वाला दिन क्या था, सोमवार यानी मंडे था, ठीक है। If the day before yesterday was Monday then what will be the day after tomorrow, ठीक है। तो सोमवार, सोमवार था मतलब आज जो दिन है तो क्या बोला जा रहा है, कल से, मतलब कल से पहले वाला दिन सोमवार था, तो सोमवार के बाद मंगलवार आ जाएगा आपका यानी ट्यूसडे, इसके बाद आज क्या आ जाएगा, बुध, बुधवार यानी वेडनेसडे। अब पूछा क्या जा रहा है, आज बुधवार हो गया तो कल के बाद वाला दिन कौन सा होगा, तो कल क्या हो जाएगा अपना थर्सडे यानी गुरुवार हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगला दिन क्या, फ्राइडे हो जाएगा यानी शुक्रवार, क्या हो जाएगा, शुक्रवार। देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है कि कल के पहले का दिन सोमवार था तो कल के बाद का दिन कौन सा होगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, शुक्रवार, ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर ए, शुक्रवार, ठीक है। अब यहां देखिए अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से अठारहवां अक्षर कौन सा है। अब दाएं से अठारहवां अक्षर आपसे पूछा जा रहा है, दाएं से, ठीक है। तो A B C D F जब लिखते हैं, ठीक है, ऐसा लिखेंगे पूरा जेड तक, तो ये क्या होगा, बाएं से होगा, ठीक है, दाएं से मतलब इधर से, ठीक है। अपोजिट से पूछा जा रहा है तो अठारहवां अक्षर, तो नॉर्मल अपोजिट से पूछा जा रहा है तो ट्वेंटी सेवन माइनस एटीन कीजिए तो क्या आ जाएगा नाइन। तो नाइन्थ नंबर में कौन सा आता है स्टार्टिंग से, क्योंकि देखिए ये अपोजिट से बोला जा रहा है, दाएं से मतलब अपोजिट से अठारहवां लेटर, तो अपोजिट से अठारहवां अक्षर प्राप्त करना है हमको, तो क्या करेंगे ट्वेंटी सेवन माइनस कर देंगे तो नाइन आ गया, तो क्या आ जाएगा नाइन। नाइन नंबर पे कौन सा आता है स्टार्टिंग से, आई, तो क्या आ गया अपना आई, ऑप्शन नंबर सी हो गया ना। चलिए अगला देखते हैं। दाएं से ये क्या हो रहा है, अठारहवें नंबर पे पूछा जा रहा है ना, अठारहवें पे कहा जा रहा था, नौवें पे हो जाएगा। एक चीज रुकिए आप सभी, अठारहवें पे अगर पूछा जा रहा है तो आपको क्या करना पड़ेगा, अठारह इधर हो गया, एक सेकंड देखिए एक बार हम इसको लिख के देखते हैं आप सभी, क्योंकि क्या हो रहा है एक यहाँ पे ऊपर नीचे हो सकता है, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, ठीक है, अठारहवें पे आ गए। उसी तरीके से सीधा चलेंगे तो उन्नीस बीस ऐसा चल जाएगा, तो अठारहवें पे क्या आ गया आई, क्योंकि अब देखिए ऐसा गिनना है ना हमको, ऐसा भी हमने चेक कर लिया दाएं से, ठीक है, दायां हाथ है मेरा, ठीक है, दाएं से आना है, क्योंकि देखिए क्या है दाएं से, तो अठारहवें पे आई आ गया। उस तरीके से भी निकाला जा सकता है शॉर्टकट से जो बताया मैंने, ठीक है। अब देखिए इसमें कि निम्नलिखित श्रेणी में क्वेश्चन मार्क के स्थान पे कौन सा अक्षर आएगा, which letter will come in place of question mark in following series. तो चलिए अब इसको बताइए, इसमें क्या लिखा लिखा हुआ है अपने पास, लिखा हुआ है ए डी, तो ए डी से क्या होगा, ए से सी मतलब दो आगे बढ़ा, सी से ई, पहले वाला जो लेटर है दो आगे बढ़ा, ई से जी, जी से आई, दो दो आगे बढ़ता जा रहा है, तो आई आ गया, आई के बाद जे के आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। डी से एच मतलब चार आगे बढ़ा, एच से एल मतलब चार आगे बढ़ा, एल से पी मतलब चार आगे बढ़ा, टी चार आगे बढ़ा, टी के बाद यू वी डब्ल्यू एक्स, तो के के बाद आ जाएगा आपका एक्स, तो के के बाद एक्स है क्या ऑप्शन में देखिए, चार चार आगे बढ़ा, पहले वाला दो दो आगे बढ़ा, जी एच I आई जे, इसका जे के बाद के, ठीक है, आई हुआ, इसके बाद जे के, दो आगे बढ़ गया यहाँ पे, डी के बाद एच आ गया, फिर एल आ गया, फिर पी आ गया, फिर टी आ गया, फिर यू वी डब्ल्यू एक्स, तो के एक्स अपना आंसर है, ठीक है ना, तो के एक्स ऑप्शन नंबर ए अपना आंसर है। अब यहां देखिए आपको क्या करना है, मिसिंग टर्म यहां पे बताना है कौन सा आएगा क्वेश्चन मार्क के स्थान पे। तो यहां पे 16 आया, कैसे 16 आया, 12 है, 8 है, 6 है, कैसे 16 लाए हम बताइए, कैसे 16 लाए कि अपना आंसर बिल्कुल सही आ जाए, कैसे 16 लाए कि 12 को हम करते हैं 8 से गुणा, ठीक है, तो इन दोनों का हम करते हैं गुणा और डिवाइडेड बाई करते हैं 6, यानी बारह अट्ठे कितना हो गया, ट्वेल्व इंटू एट क्या हो गया, ट्वेल्व एट जा ninety six upon six equal to sixteen. अच्छा ऐसा करना है तो उसमें भी वैसा कीजिए, तो देखिए वो जो इस साइड वाले हैं अपने पास, जो इस साइड मानी लेफ्ट साइड वाले हैं, जो ट्वेंटी सेवन इंटू सिक्स कर दीजिए और डिवाइडेड बाई जो उधर है फिफ्टीन कर दीजिए, तो कितना आ गया वन फिफ्टी अपॉन फिफ्टीन हो गया, ठीक है, तो कितना आ गया टेन है क्या ऑप्शन में टेन, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए टेन आ गया आंसर, ठीक है। अब देखिए निम्नलिखित शब्दों को तार्किक छोटे से बड़े क्रम में व्यवस्थित करना, arrange the following word in order to logical sequence smallest to largest, ठीक है। देखिए ये सभी क्या है, इकाई क्या है, बाइट है, बीट है, सुना होगा ना आपने केबी, हमारे मोबाइल में इतनी एमबी बची, इतनी केबी बची, सुने ना, इतनी एम, एक जीबी है, ठीक है, एमबी केबी टीबी, ठीक है। तो इसको हम बताना है कि कौन सी यूनिट छोटी है, सबसे छोटी से बड़ी के क्रम में जमाना है, ठीक है। तो देखिए बिट्स छोटा होता है कि बाइट्स छोटा होता है, देखिए एक बाइट में एक बाइट में आठ बिट्स होते हैं, तो छोटा कौन हुआ इन दोनों में? एक बाइट अकेले देखिए आठ के बराबर, तो सबसे छोटा हो गया, पहले आ जाएगा डी सबसे छोटा, फिर आ जाएगा ए, ठीक है। अब बाइट हो गया, इसके बाद होता है केबी, किलोबाइट, ठीक है, किलोबाइट, इसका किलोबाइट यानी सी आ गया। किलोबाइट के बाद होता है बताइए, केबी के बाद एमबी होता है, ठीक है, एमबी हो गया, एमबी मतलब बी आ गया। एमबी के बाद होता है आपका जीबी होता है, लेकिन जीबी ऑप्शन में नहीं, तो जीबी के बाद क्या होता है, टीबी होता है, फिर क्या होता है, पीबी हो गया, ठीक है, पेटाबाइट, बहुत सारे होते हैं आगे, वो सब आपको देखना वहां पे नहीं है, एक्साबाइट वगैरह बहुत सारे होते हैं, ठीक है। ई, तो इस सीक्वेंस में अपना आगे बढ़ेंगे, D A C B E, D A C B, D A C B E, option number कौन सा, ए, ठीक है। एक बार मिला लेते हैं, पहला बिट्स आ गया, फिर बाइट आ गया, इसके बाद आ गया आपका बिट्स के बाद बाइट आ गया, इसके बाद क्या आ गया आपका केबी आ गया, केबी के बाद एमबी आ गया, एमबी के बाद टीबी आ गया, ठीक है। तो इस हिसाब से आगे बढ़ रहे हैं, तो अपना D A C B E, D A C B E option number A correct है, ठीक है। तो देखिए अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी करें तो नवोदय विद्यालय की तैयारी के लिए हमारे नवोदय अल्फा बैच है। आज लास्ट डेट है नवोदय अल्फा के बैच फोर में इनरोल करने का, तो आज आप इनरोल कर लीजिए कल से पहले पहले, यानी आज ही अगर आप इनरोल कर लेते हैं तो दो सौ रुपए की विशेष छूट मिलेगी आपके लिए। लगातार नए बैचेस आ रहे हैं, ठीक है। लास्ट बैच है हमारा जब आप 20 जनवरी जो बच्चे एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए, ठीक है। तो आज से पहले आप सभी, आज रात 12 बजे से पहले आप सभी इनरोल कर लीजिए। इसमें आपको देखिए वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, एक्सरसाइज क्वेश्चन, चैप्टर के टेस्ट और टेलीग्राम ग्रुप जहां पे बच्चों के डाउट वहां पे क्लियर किए जाएंगे। डेली शाम को उनके डाउट लिए जाएंगे जो जिन बच्चों ने कोर्स में इनरोल कर रखा है। साथ में बैच टू, बैच थ्री भी है, जो लेटेस्ट बैच स्टार्ट हो रहा है, बिल्कुल कोर्स जो है आपका हम पंद्रह दिसंबर तक कंप्लीट कर देंगे। उसके बाद आपके लिए रिवीजन के लिए आपके पास एक महीने का लगभग समय बच जाएगा, ठीक है। चलिए sainik school की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, नवोदय के लिए मैंने बताया sainik school की तैयारी कर रहे हैं, सैनिक अल्फा बैच है, बच्चों का एग्जाम भी क्या जनवरी में होता है सैनिक वाले बच्चों का भी। जितनी भी चीजें आप सभी को पढ़ाई जाएंगी वो क्या है, न्यू सिलेबस के बेस में होगी, सब कुछ आपके साथ कवर किया जाएगा हर चीज, ठीक है। नवोदय की तैयारी के लिए अर्जुन बैच हमारा रिकॉर्डेड बैच है जिसमें सभी चीजें एक बार में दी जाएगी। बाकी अल्फा बैच ऐसे जो नवोदय अल्फा, सैनिक अल्फा, उसमें सीक्वेंस से चीजें दी जाएंगी, ठीक है। सीक्वेंस मतलब जैसे कि शेड्यूल क्लासेस होती हैं, जैसे आप स्कूल जाते हैं तो एक चैप्टर कंप्लीट हुआ, उसका अगला लेक्चर, फिर आगे धीरे धीरे बढ़ते हैं, इसमें आपको सब कुछ एक बार में दे दी जाएगी, तो इससे भी आप तैयारी कर सकते हैं। अगर एग्जाम नजदीक आने पे मॉडल पेपर, मॉक टेस्ट का महत्व सबसे अधिक बढ़ जाता है। ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने से आपको सफलता हासिल होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं, इसलिए हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम में मॉक टेस्ट उपलब्ध है, मॉडल पेपर है, नवोदय और सैनिक दोनों स्कूल के, ठीक है। हमारा हेल्पलाइन नंबर 6260 388 361 है। अगर आपको कोर्स से रिलेटेड कोई दिक्कत आ रही, कोई जानकारी चाहिए तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, ठीक है। करना क्या है, प्ले स्टोर पे जाके द्रोण स्कूल का ऐप इंस्टॉल कीजिए, वहां कोर्सेज दिख जाएंगे, बैचेस दिख जाएंगे, उसमें इनरोल कीजिए। दिक्कत आने पर हमारे हेल्पलाइन नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। अभी तक आपने अगर हमारे Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो Telegram channel आप सभी ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम में जाइए, वहां माई द्रोण स्कूल सर्च कीजिए, हमारे ऑफिशियल Telegram channel. यहाँ सबसे पहले जितने भी चीज़ें हैं सबसे पहले यहाँ नोटिफिकेशन शेयर किए जाते हैं। साथ में द्रोण स्कूल के यूट्यूब चैनल को आप सभी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक जरूर करें, ठीक है। सभी को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है कि कौन से क्वेश्चन समझने, मतलब समझ तो सब बच्चों को सिंपल सिंपल क्वेश्चन सब मैंने समझा दिए, कौन से क्वेश्चन आपसे नहीं बने खुद से, क्योंकि बता तो मैंने सब कुछ दिया है। मैंने क्या बोला, खुद से बनाने का भी प्रयास करना है और खुद से आप कितने क्वेश्चन बना पा रहे हैं, कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, कमेंट बॉक्स में आप सभी को लिखकर जरूर बताना, ठीक है। एक बार फिर से आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।